जिलाकोशी नगर के तमकोई राज ब्लॉग के कोटेदार संग की बैटक ब्लॉग अद्देश विभूती बाटक की अज़िस्ता में हुई इससे एक महिला द्वारा कोटेदार अपूर्ती निरच्छा के एवं स्जियम पर लगाए कंभी आरोप की निदा की कारवाही नहीं होने की दसा में सामोही ग्रूप से वित्रण ववस्ता ठब करने की चेतावनी बैटक के बाद कोटेदार ने SSI सुनील कुमार सिंग तमकोई राज को ग्यापन देकर मामले की जांच कराने की मांग की कहा कि अगर इस पर कारवाही नहीं होती तो कोटेदार राशन वित्रण ठब कर देंगे जो राशन मिलता है वही वित्रण किया जाता है इस दोरान चंद्रभान निगम विजय और जुनायद अहमद आधी आप लुए जग्याप्चन दिया है किसीज का ग्याप्चन था जी सबसे पहले मैं आपको बता दू कि मैं कुड़दार संगा देल युगूति पाशक हाँ हमारे कुड़दार को एक महिला जिसका नाम पूर्णमा साही है वह बार बार उसको गला भी ले रही है और उसको प वह बार वी पैसे नहीं लेता है पेचारे देता है फिर भी वह उसको आज चवकी इंचार्ज किया है अप लिखेंशन देखें उसको बंद करवाई उसको प्रणा नहीं किया जा रहा है तो हम लोग अपनी लड़ाई लड़ेंगे धरना पर बैठ जाएंगे निकासी बंद कर देंगे एस्जियम साहब का बक्तर था कि हमको भी काली देती है अधिकारियों को काली देती है सबी लोग उसे तरास्त है लेकिन मजबूरी है आप लोग अपने सोजिवेग से काम करि देती है या एस्जियम साहब द्वारा अस्वासन मिला है हम लोग जब तक हमारे कुटदार छूट नहीं जाते तब तक हम लोग आनिश्चित कालीन धरने पर बैचे रहेंगे निकासी बंद करेंगे कोई कुटदार हमारा ना वित्रण करेगा न निकासी करेगा वहाँ एक अधिकारियों द्वारा यह साके रासनकार हमारे कुटदार में बनवाई है कि अहाँ नजदीक रहेगा और हम तंपी राज में रहते हूं जल्ला हमको यहीं से अराम से मिल जाएगा और अराम से मिलता भी है फिर भी यह प्रतारित करती है आप लोग का कहने का मिल मतलब है जब तक कुटदार को छोड़ा नहीं जाता है तब तो आप लोग अनिशित कालीन हर्ताल कर देंगे रासन की निकासी नहीं करेंगे इंडियन प्राइम निउस से बीरो रिपोर्ट